हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको एक password based circuit breaker project बनाकर दिखाने वाला हूं, जिसको हम पासवर्ड की मदद से कंट्रोल कर सकते हैं। सिंपली फ्रेंड्स, हमको यहाँ पर एक पासवर्ड एंटर करना होता है जिससे इलेक्ट्रिकल लाइन ऑन या ऑफ होती है। ये प्रोजेक्ट फ्रेंड्स इलेक्ट्रिकल मैन की सेफ्टी के लिए बनाया गया है। रिपेयरिंग के समय कोई तीसरा पर्सन इलेक्ट्रिकल लाइन को ऑन ना कर सके, इसके लिए हमने यहाँ पर इसमें पासवर्ड डाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारे इस प्रोजेक्ट को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले हमको एक Arduino लेना है जिसमें हम कोडिंग को अपलोड करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स हमको एक keypad लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको यहाँ पर चार jumper wires लेना है जिसको हमको ऊपर वाली साइड में कुछ इस प्रकार से कनेक्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको चार jumper वायर और लेना है जिनको हमको नीचे वाली साइड में कनेक्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको Arduino के साथ इसके कनेक्शन करने हैं, जिसके लिए फ्रेंड्स आपको ऊपर वाली चार पिन का कनेक्शन पिन नंबर नौ, आठ, सात और छः के साथ कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको नीचे वाली चार पिन का कनेक्शन पिन नंबर दो, तीन, चार और पाँच के साथ करना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको एक पाँच वोल्ट का रिले मॉड्यूल लेना है। इसमें तीन पिन रहती हैं, वीसीसी पिन, ग्राउंड पिन और इनपुट पिन। वीसीसी के साथ हमने रेड वायर कनेक्ट किया है, ग्राउंड के साथ ब्लैक वायर कनेक्ट किया है और इनपुट के साथ ब्लू वायर कनेक्ट किया है। तो फ्रेंड्स इसके बाद हमको इसके Arduino के साथ कनेक्शन करने हैं। तो रेड वायर को आपको वीसीसी के साथ कनेक्ट कर देना है, ब्लैक वायर का कनेक्शन आपको Arduino के ग्राउंड के साथ कर देना है और ब्लू वायर का कनेक्शन आपको Arduino की पिन नंबर तेरह के साथ कर देना है। इस तरह से फ्रेंड्स आपको रिले मॉड्यूल और Arduino के आपस में कनेक्शन कर देने हैं। इसके बाद फ्रेंड्स हमको एक बल्ब लेना है और ब्लैक वायर को बीच में से कुछ इस प्रकार से कट कर देना है। पहले ब्लैक वायर का कनेक्शन हमको रिले मॉड्यूल के कॉमन वाली पिन के साथ करना है और दूसरे ब्लैक वायर का कनेक्शन हमको रिले मॉड्यूल के नॉर्मली ओपन वाली पिन के साथ कनेक्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको एक प्लाई लेना है जिसके ऊपर हम इस प्रोजेक्ट को पूरा फिक्स कर देंगे और कुछ इस प्रकार से फ्रेंड्स हमने डबल साइडेड टेप की मदद से पूरे प्रोजेक्ट को फिक्स कर दिया है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको ब्लू डेटा केबल को Arduino के साथ कनेक्ट करना है और ओटीजी केबल को अपने एंड्रॉयड मोबाइल के साथ कनेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको प्ले स्टोर से Arduinoid एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और इसके बाद आपको इसको ओपन कर लेना है। नीचे फ्रेंड्स मैंने कोडिंग की लिंक दी है, सिंपली आपको लिंक पर क्लिक करना है और कोडिंग को आपको कॉपी करना है और स्क्रीन पर आकर कुछ इस प्रकार से पेस्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको इस कोड को कंपाइल करना है और कंपाइल करने के बाद आपको अपलोड बटन पर क्लिक करके इस स्केच को अपलोड कर देना है।
फ्रेंड्स, हमारा प्रोजेक्ट अब रेडी हो चुका है। अब मैं आपको इसको चेक करके दिखाता हूँ। जैसे ही फ्रेंड्स मैं यहाँ पर एक पासवर्ड एंटर करता हूँ, आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल लाइन ऑन हो जाती है और वापस से एक पासवर्ड या फिर किसी भी बटन को प्रेस करके हम इलेक्ट्रिकल लाइन को ऑफ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, कोडिंग में चेंज करके आप अपने हिसाब से पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं।